हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम बना रहे हैं Vrat special three different recipe. तो हमें सबसे पहले मूंगफली दानों को भून लिया है, इनके छिलके निकाल लिए हैं। अब इन्हें एक मिक्सर जार में ट्रांसफ़र करके इसका एक हमें दरदरा पाउडर तैयार कर लेना है। ये हमें दोनों ही रेसिपी में यूज़ होंगे। तो मूंगफली दानों का पाउडर तैयार है। हमने कुछ साबूदाने सोक करके रखे हैं। तो साबूदानों को परफेक्टली सोक करने के लिए आप साबूदानों को पानी से धो लीजिए, उसे पूरा पानी से भरकर आधे घंटे के लिए रखिए। उसके बाद पूरा पानी निथार दीजिए और एक से दो घंटे रखिए, तो बिल्कुल परफेक्टली ऐसे ही खिले खिले साबूदाने भीगेंगे। तो अब हम बना रहे हैं साबूदाने के वड़े। तो इसके लिए यहाँ पर हमने जो साबूदाने सोक करके रखे थे वो लिए हैं। इसमें हम तीन से चार चम्मच मूंगफली दानों का पाउडर ऐड करेंगे। थोड़ा सा हम यहाँ पर ज़ीरे का ऐड करेंगे। यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक ऐड किया है। अब हमने एक चम्मच मिर्ची का पेस्ट ऐड किया है। थोड़ी सी हरी धनिया हमने यहाँ पर ऐड की है। हमने एक बड़े साइज़ के आलू को उबाल कर ऐड किया है। आलू हमें उतना ही डालना है कि साबूदाने बाइंड हो जाएं। आप अगर लाल मिर्च खाते हैं व्रत में तो लाल मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। अब इन सभी को हमें अच्छे से मिला लेना है। मैंने यहाँ हाथों का यूज़ करके इन सभी को मिलाकर एक डो तैयार कर लिया है। अब इसके हमें बड़े रेडी करने हैं। तो इस डो का हम एक छोटा पोर्शन लेंगे। इसे हाथों से इस तरीके से रोल करके हम इसकी छोटी-छोटी टिकिया तैयार कर लेंगे, बड़े तैयार कर लेंगे। तो देखिए हमने सारे साबूदाने बड़े इस तरीके से तैयार कर लिए हैं। अब हम एक पैन में ऑयल गर्म करेंगे और उसमें एक एक करके इन वड़ों को ऐड करेंगे और गोल्डन ब्राउन होने तक मीडियम फ्लेम पर हम इन्हें डीप फ्राई कर लेंगे। तो देखिए साबूदाने वड़े जो हैं वो डीप फ्राई होकर तैयार हैं। इन्हें हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और ऐसे ही हमने सारे साबूदाने वड़े डीप फ्राई करके तैयार कर लिए हैं। नेक्स्ट हम बना रहे हैं bhagar. तो इसके लिए यहाँ पर हमने एक कटोरी bhagar लिया है। इसे हमने पानी से धोकर आधे घंटे सोक कर लिया है। अब एक पैन में हम तीन से चार चम्मच ऑयल गर्म करेंगे। इसमें थोड़ा सा ज़ीरा, थोड़ी सी हरी मिर्च ऐड करेंगे। इसे थोड़ा भूनेंगे। अब एक मीडियम साइज़ के आलू को हमने काट लिया है और धो लिया है, उसे हम यहाँ पर ऐड करेंगे और अब इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि आलू जो है वो सॉफ्ट नहीं हो जाते। तो देखिए आलू पक चुके हैं, सॉफ्ट हो गए हैं। अब हमने जो मूंगफली दानों का पाउडर तैयार किया था वो यहाँ पर हम एक से दो चम्मच ऐड करेंगे। इसे हम अच्छे से भून लेंगे और जो bhagar हमने सोक करके रखा था उसका पानी निथार कर हम यहाँ पर ऐड कर लेंगे। इसे हम पहले ऐसे ही थोड़ी देर भून लेंगे, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा bhagar का। अब हम इसमें आधे से थ्री फोर्थ कटोरी हम यहाँ पर पानी ऐड करेंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक का ऐड करेंगे। इसे मिक्स कर लेंगे और अब इन्हें हमें तब तक पकाना है जब तक कि जो bhagar है वो सॉफ्ट नहीं हो जाता। इसे हम ढककर पकाएंगे। लगेगा तो हम इसमें बीच में थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे और इसे हमें पका लेना है। तो देखिए bhagar जो है वो बनकर तैयार है। हम चेक कर लेते हैं। तो देखिए ये प्रॉपर कुक हो चुका है।
अब हम इसमें बारीक कटी हुई हरी धनिया डालेंगे और इसे लेमन के साथ सर्व करेंगे। तो ये रेसिपी भी हमारी रेडी है। अब नेक्स्ट हम बना रहे हैं fried butter milk. तो इसके लिए एक पैन में एक चम्मच ऑयल गर्म करेंगे, थोड़ा सा ज़ीरा डालेंगे, थोड़ी सी हरी मिर्चें ऐड करेंगे, इसे थोड़ा सा भून लेंगे। अब अगर आप व्रत में लाल मिर्च खाते हैं तो यहाँ पर हम थोड़ा सा लाल मिर्च ऐड करेंगे, इसे एक बार चलाएंगे और हम यहाँ पर butter milk छाछ हम ऐड करेंगे और इसे लो फ्लेम पर कंटिन्यूस चलाते रहेंगे, नहीं तो छाछ जो है वो फट जाएगा। इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे, थोड़ा सा गर्म करेंगे, इसमें बॉईल लाने की ज़रूरत नहीं है। और fried butter milk ready है। ये खाने में बहुत ही टेस्टी होता है। तो हमने तीनों रेसिपी तैयार कर ली है। अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो सब्सक्राइब करें।